आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे MSC के बारे में इस वीडियो में हम जानेंगे कि MSC कोर्स कितने साल का होता है और साथ साथ हम ये भी जानेंगे कि MSC कोर्स की फिस कितनी होती है तो दोस्तों अगर आपको जानना है तो आप इस वीडियो को continue अंते तक जरूर देखिए मेरा नम है आयूस और आप देखे रहें आयूसरी नहीं यूटूब चैनल चली वीडियो को सुरू करते हैं देखोगेज MSC जिसका full form होता है Master of Science ये एक post graduate course है यानि की PG course है और इसे करने के लिए आपकी graduation complete होनी चाहिए यानि की graduation करने के बाद ही हम लोग post graduation का course कर सकते हैं MSC का जो course होता है ये higher studies में count होता है MSC आप किसी एक subject से कर सकते हैं चैप physics से कर लीजे, चैप chemistry से कर लीजे, चैप mathematics से कर लीजे, चैप biology से कर लीजे से या फिर और सब्जेक्ट से और एक और बात जरूरी है कि आप जिस भी सब्जेक्ट से MSC का course करना चाहते हैं वह सब्जेक्ट आपके graduation में होना चाहिए अब हम लोग जान लेते हैं कि MSC का course कितने साल का होता है उसके बाद हम लोग जानेंगे कि MSC की फिस कितनी होती है तो देखो गाज, MSC का जो course होते हैं यह दो साल का होता है जी हाँ, बहुत जगह पर यह yearly होता है यानि कि first year, second year, कई जगह पर यह semester wise होता है यानि कि first semester, second semester, third or fourth semester यानि कि 2 साल में आपके 4 semester होते हैं अब हम लोग बेना time waste कि फिस के बारे में बात कर लेते हैं कि MSC की फिस कितनी होती है तो देखो गाज, यह depend करता है कि आप MSC किस जगह से कर रहे हैं आप government college से MSC का course कर रहे हैं कि आप private college से MSC का course कर रहे हैं मैं यहापे आपको दोनों college की फिस बताऊंगा एक average फिस बताऊंगा जिससे कि आपको एक idea लग जेगा देखोगे अगर आप government college से MSC का course कर रहे हैं तो जो आपकी फिस होगी वह बहुत ज़्यादा नहीं होगी एक average government college की हम लोग फिस के बात करें तो इसकी जो फिस होगी 8000 से 12000 रुपे होगी एक सल की मैं सरकारी college के बार मात करूँ हो सकता है किसी-किसी सरकारी college में इससे भी काफी ज़्यादा कम फिस हो और किसी-किसी में हो सकता है कि थोड़ी सी ज़्यादा हो और अगर आप private college से MSC का course कर रहें तो दोस्तो इसकी एक सल की जो फिस होगी 25,000 से 50,000 रुपे हो सकती है हो सकता है कि इससे और भी जादा हो MSC का अगर आप course करते हो तो दोस्तो आपको scholarship भी मिलती है तो I hope दोस्तो इस छोटी सी वीडियो में आपको दोनों चीज़ कवर कर दी अगर आप कोई वीडियो पसंद दे तो वीडियो को लाइक कर दीज़े कमेंट करके बताए कि आपको वीडियो कैसी लगी कुछ पूछना है तो वो भी बताए और हमारे चैनल पे जाके वीडियोज देखे बहुत सारी वीडियोज है झाल